कि दिखे आपका CRPC में 87 सुरू किया गया था कि हाँ कि ने कूर्की का खर्चा तो भाई काटा ही जाएगा यह भले ना लिखाओ लेकिन यह तो जो कूर्की का खर्चा लगेगा करने में वह सरकार नहीं देगी आपको चाया अभ्यूक्त हो या उद्धोसित बेक्से भीन हो अब थोड़ा वक्त मनें कहीं लिखा नहीं गया है आपका यह सही बात है कि इस बारे में कहीं असपष्ट प्रावधान नहीं है अभी है कि कोई केस हो सो या कोई प्रावधान हो तो हम भी एक बार देख लेंगे मनें यह नहीं कि हम किलियर बता रहे हैं भाई लेकिन एक बार इस बात हम भी देख लेंगे तब फिर कर और असपष्ट करेंगे लेकिन जो सामान नियम के अनुसार ऐसा होना चाहिए लेकिन अब हो सकता है कोई सुप्रेम कोट का कहीं केस हो बैए केस आपका वकेल साब ज्यादा खोड़ सके हम लोगे बस की बात ठोड़ा काम है और वकेल साब प्रेटिस कर रहा है वो पूरा AIR तमाम केस दिखते हैं बस जो लोग प्रेटिस कर रहे हैं उनका भी दाहित तो है कि इस पर केस मिले तो बताएं देखे आपका 87 शुरू किया गया था 87 से लेकर और 90 तक यानिकी 87 से लेकर और धारा 90 तक ये क्लास यानिकी खंडड़ी है और इसमें आदेशिकाओं सम्बंधी अन्य नियम दिये गया है यानिकी आदेशिकाओं सम्बंधी अन्य प्रावधान किये गया है यानिकि अन्य प्रावधान का मतलब वे हुआ कि पहले खंड में आपका हाजीर होने के लिए विवस करने के लिए समन था, दूसरे में गिरफतारी का वारंट था, तीसरे खंड में उद्गोसना और कुरकी थे 82 से 86 और ये इसी चेप्टर अध्याज 6 में जो चौथा खंड हम सुरू कर रहे हैं वह मिसलेनियस हैं यानिकि छूटे फट के प्रावधान इस कलाज में हैं, तो ये कलाज कहां से कहां तक हैं तो 87 से लेकर आपका 90 तक इसमें कम से कम आपका दो धाराएं कभर करना हैं, एक 87 और एक आपका 89 87 आपका प्री आवर्मेंस दोनों में आ चुका है, 89 प्री में आने की संभावना रहती हैं, इसमें कोई सक नहीं है तो कि जब भी आप 89 पढ़ेंगे, तो उसके साथ IPC भी पढ़ना है, एक नई धारा जोड़ी गई हैं 2005 में, 139 A, 129 A उसको हम बताएं के अभी कोरले करके, आपका 87 प्री में भी आ चुकी है, और मेंस में तो इसकी पहले भूम का देखे, तब आगे बढ़ा जब है, इसकी पहले भूम का देखे फिर आपका कह सकते हैं कि 87 पहना है फिर दो धाराएं और कोर्लेट करके पहनी है पहला 259 और जो दूसरा है CRPC की धारा 260 का खंड टू इतनी धाराएं आपका कम से कम एक साथ पहना है इसको समझ यह थोड़ा सामानियम यह है कि समन मामलों में किसी अभ्यूक्त या गवाह को बुलाने के लिए यानि कि किसी एक्यूड या विटनेस को एपियर कराने के लिए अगर मामला समन मामला है यानि कि मैटर समन मैटर है तो जनरली क्या जारी किया जाता है समन समन जारी किया जाएगा तो समन किस मामले में जारी होता है समन मामले में समन मामले की डिफिनीशन किस धारा में दी गई है UW में समन मामला वह मामला होता है जो अपराद से रिलेटेड हो और जो आपका वारंट मामला नो हो तो बताए परिभासा निगेटिव दी गए है कि पाजिटिव निगेटिव यानकि जो वारंट मामला नहीं होगा वहीं कौन सा मामला होगा समन तो वारंट मामला कोवन नहीं है इसके लिए आपका 2X में जाना पड़ेगा CRPC की धारा 2X ये बताती है कि ऐसा पराध जिसमें सजा मृत दंड हो आजीवन कारावासो क्या दो वरंट से अधिका कारावासो वह वारंट मामला माना जाएगा तो इसके अलावा अब जो बचेगा वह कैसा मामला होगा समन बचा क्या तो ऐसे मामले जिसमें दंड दो वरस हो या दो वरस से कम हो या केवल जूर्माना हो ऐसे मामले कौन से मामले माने जाएंगे समन पर यही तो बचा वारंट मामले के अलावा बचा क्या यही यानि कि एक कटरिया बना लिजे मनेकाप का तरीका दो वरस से अधिक सजा है तो वह वारंट मामला अद दो वरस या दो वरस से कम की सजा है तो वह कौशा मामला समन पुछा भी जा चुका है अब आईए अब सामानिता समन मामलों में नयाया ले किसी ब्यक्त को APR कराने हे समन जारी करता है तो आदेशिका की धारा में जारी होती है यानि की समन मामलों में समन की धारा के तहत जारी होता है इसू होता है तो आपका जबाब रहेगा धारा 204 अभी अमाएंगे लेकिन धारा 204 में एक और पॉइंट है नियायाले उचित समझे तो 204-1-B यानि की खंडवाई याद रखेगा 204-1-B में नियायाले अगर उचित समझता है तो वारंट मामलों में भी गिराफतारी का वारंट जारी न करके समन जारी कर सकता है फिर एक बार देखिए CRPC की धारा 204-1-B बताती है की नियायाले अगर उचित समझे तो वारंट मामलों में गिराफतारी का वारंट न जारी करके क्या जारी कर सकता है समन यानि कि वारंट मामलों में क्या समन जारी हो सकता है या आप कहेगा हो सकता है फिर पूछे कहां प्रावधान है तो 204-1-B इसके उल्टा भी पूछेगा कि समन मामलों में गिरफतारी का वारंट जारी हो सकता है कि नहीं हो सकता है ये कहां प्रावधान है तो ये तो धारा पढ़ाई जाएगी 87 फिर एक बार इसको देखे वह उल्टा लोग जानते हैं वारंट मामलू में समन जारी किया जाना ये 204 1 B और समन मामलू में वारंट जारी किया जाना तो CRPC की धारा 87 दोनों याद रखेगा अब ये जो दो धाराएं आपका correlate करके लिखवाई गई हैं आपका 259 और 260 का class 2 ये समन और वारंट जारी किये जाने से संबंधित नहीं हैं ये दोनों धाराएं विचारन या ट्रायल की प्रक्रिया को चेंज करने से संबंधित हैं फिर एक पर याद रखे दुबारा बता जा ये जो दो धाराएं लिखवाई गई हैं 259 और 260 का class 2 ये समन और वारंट जारी करने से related नहीं हैं बलकि जो आगे विचारन या ट्रायल हम बताएंगे उसको परिवर्तित करने से संबंधित हैं चेंज किया जाता है ट्रायल तो आपका समन मामलों का विचारन चल रहा है तो वह वारंट मामलों में convert किया जा सकता है लेकिन सजा चेंज माह से अधिक होनी चाहिए उस मामले में तो कौन सी धारा लागू होगी 259 वायादर के समन ममलों को किसमें कनवर्ट किया जा रहा है वारंट में और धारा 260 का खंड दो बताता है कि अगर मजी स्टेट को ये लगता है कि किसी मामले का संचिप्त विचारन यानि कि समरी ट्रायल यानि कि जल्दी से जल्दी सुनवाई करके फैसला देना उचित नहीं हो तो वह संचिप्त विचारन की प्रक्रिया को ही का कर सकता है चेंज कर सकता है या तो समन ममलों में या वारंट ममलों में जैसा भी ममला हो उससे हमें मतलब नहीं है तो कि संचिप्त विचारन कुछ वारंट ममलों का भी होता है और कुछ समन ममलों का भी तो ये धाराएं आपका मुख्य रूप से ट्राइल को change करने की बात करती हैं समन के बदले वारंट या वारंट के बदले समन की बात नहीं करती हैं तो जब ये लिखिएगा तो ये तो correlate करके बता दिया गया इसको छोड़ देना है मेंस में लिखते समय कम से कम इतनी बातों का तो उले करना ही होगा अब आईए 87 की आपका 87 भाई सुरू किया जाए 87 को आप कैसे लिखेंगे मेंस में वो पहले बता दिया जाए और तब 87 की जो बाते हैं एक एक करके सुरू किया जाए देखें आपका भाई आपका प्रस्ट ये बनेगा प्रस्ट बनाई है कि उन पर इस्थितियों का वरणन करिये जिसमें समन के अस्थान पर या समन के अतरिक गिरफतारी का वारंट जारी किया जासकता है उन पर इस्थितियों का उलेह करिए जिसमें समन के अस्थान पर या समन के अतिरिक्त आपका गिर्फतारी का वारट जारी किया जा सकता है ये आपका प्रस्ण बनेगा तो आपको इस प्रस्ण का उतर में भूमका में आपका कैसे लिखना है पहले ये देखे भूमका में आप ये दिखाएंगे कि सामानितह समन मामलों में नयायाले किसी ब्यक्तिको एपियर या उपसंजात या हाजिर कराने हित समन जारी करता है लेकिन यहाँ समन जारी करता है समन मामले की परिवासा टू डबलू में दी गई हैं ऐसा मामला जो अपराद से संबंदित हो और वारंट मामला नहों लेकिन यह वीद का पूरुन नियम नहीं है धारा 87 में इसका अपवाद दिया गया है जहां की समन के अस्थान पर या समन के अतरेक नयाले गिरापतारी का वारंट जारी कर सकता भूम का लिखते समय देखे मैं कहां कहां से कोरलेट किया भूम का लिखते समय आपका टू डबलू से उठाना है और फिर आपका 87 उसी में बीच में आपका 24 भी समाहित किया जाएगा लेकिन कब अब बेरक शुरू होने के बाद देखे बेरक अब पहला तो ये समझे समन के अस्थान पर और उसके अतरेक्त इसका मतलब क्या हुए कई लोग इसी में ब्रहम खाते हैं समन के अस्थान पर और समन के अलावा या अतरेक्त ये दोनों सब्द एक नहीं है जैसे कि आपका और भी पूछा जाता है कि संगे अपराध और संगे मामला क्यान कि कांगनिजेबुल अफेंस और कांगनिजेबुल मैटर एक है कि अलग अलग है ये बिहाज के जे के इंटर्व्यू में भी कई लोगों से पूछा गया तो एक नहीं है बलकि अलग अलग है आपका मामला मतलब की पूरी घटना और किसी घटना में जो जो अपराध हुए हैं वो अलग अलग अपराध होंगे और पूरी मामले को पूरी मामले को पूरी घटना को हम क्या नाम देंगे मैटर या मामला तोसी प्रकार सतर करना है जो ये समन के अस्थान पर और समन के अतिरिक सब्द हेडिंग में लिखा गया है इसका मतलब अलग अलग है इसका मतलब यह हुआ कि समन के अस्थान पर का मतलब यह हुआ कि न्यायाले समन मेंटर में समन जारी न करे बलकि डाइरेक्ट क्या जारी कर दे गिरफतारी का वा फिर एक पर देखे वह समन के अस्थान पर का मतलब यह हुआ कि न्यायाले को यह सक्ति प्राप्त हैं कि मामला समन मामला हैं तो समन मामलों में समन जारी ही न करे डाइरेक्ट कौन सा वारंट जारी कर दे गिरफतारी का यह स्थान पर आया समन के अतिरिक्ट का मतलब यह हुआ कि समन जारी किया गया था और व्यक्ति समन पर हाजिर ही नहीं हुआ तो समन के अतिरिक्ट न्याले उसके अलावा क्या जारी कर सकता है गिरफतारी का वारंट यनकी ए एक अभुत था समन मैटर था समन जारी हुआ ए समय पर कोट में आया ही नहीं तो नियाले के पास क्टा बिकल्प है बुलाने के तो 87 में बिकल्प हैं क्या जारी करे गिरापतारी का वारंट। कारण वह गिरफतार नहीं हो पा रहा है तो अगला काव क्या उपा है उद्धोसना और उसके बाद क्या उपा है बता गया था कूर की अब कोचन ये भी इंटर्व्यू में बन सकता है कि क्या समन मामलों में उद्धोसना और कूर की हो सकती है कि नहीं हो सकती है क्रम से आईए स जमन जारी किया गया नहीं आया तब क्या जारी किया गया गया तारी का वारण फरार हो गया या भाग गया चुपा लिया अपने को फिर ब्यासी में क्या जारी की गई उद्गुसणा और फिर त्यासी में क्या किया गया उसकी संपत को चल या अचल संपत को पूर्क करने का आ देश दिया गया यानि की प्रोकुमलेशन एंड अटाइचमेंट समन मामलू में भी जारी किया जा सकता है यह ना कई दीजिए के उलवारंट में अब आपका बेरेक्ट देखिए भाई दो प्रावधाने अच्छे से मेंस के लिए भी त्यार रखे बेरक देखिए नियायाले किसी भी ऐसे मामले में जिसमें वह किसी ब्यक्ति को हाजिरी के लिए समन जारी करने के लिए इस सहिता द्वारा ससक्त किया गया है यानि कि नियायाले किसी भी मामले में जिसमें कि वह किसी ब्यक्ति की हाजिरी के लिए जारी करने के लिए ससक्त है यानि कि आपका समन यानि कि इसका मतलब वे हुआ कि नियायाले को प्राधिकार हैं अथाटी हैं या सकती प्राप्थ हैं कि वह सी आर पीसी के तहट किसी ब्यक्ति के खिलाब समन जारी कर सके तो कहां कहां नियायाले को ये पावर हैं कि वह समन जारी कर सकता हैं और किस मामले में कर सकता हैं फले ये सतर कराना है इसके लिए आपका दो सव चार काम करेगी भाई इसी में देखना है दो सव चार ये काम करेगी दो सव चार में ये आपको देखना है धारा कि सामानिता सी आर पीसी की धारा दो सव चार बताती हैं टू जी रो फोर बताती हैं कि न्यायाले समन मामलों में सामानिता क्या जारी कर सकता हैं समन यानि कि पहला कौन सा मामला आया समन मामला दूसरा देखे न्यायाले क्या अन्य किसी परिष्टिती में भी CRPC के तहट समन जारी कर सकता है तो अभी बताया गया कि न्याया ले धारा 204-1B के तहट वारंट मामलू में भी अगर उचित समझे तो गिरापतारी का वारंट न जारी करके क्या जारी कर सकता है समन इरकबार याद रखे क्या वारंट मामलू में समन जारी करने की सकत कोट को प्रापत है कि नहीं पूछ ले तो है अगर की धारा में धारा त्यार करके जाए 204-1B असपट लिखा गया हम अपने मंस नहीं फिर एक बार देखे भाई बेरेट की महाँ साथ नयाले किसी भी ऐसे मैटर में जिसमें वह किसी ब्यक्ति अभ्युक नहीं लिखा है क्या सब्द है तो पता ये ब्यक्ति में कौन आएगए अभ्युक आएगा कि गवाह आएगा कि प्रत्भु आएगा कि तीनों आएगे किसी ब्यक्ति की हाजिरी के लिए समन जारी करने के लिए इस सहिता द्वारा यानि कि CRPC द्वारा ससक्त है उन्हें अथराईज है तो पहला पॉइंट ये आपको पकड़ना है कि न्यायाले CRPC के तहट किसी ब्यक्ति को हाजिर कराने है कब आपका समन जारी करने की सकती रखता है तो पहला नियम हुआ कि समन मामलों में और दूसरा नियम भी आया कि वारंट मामलों में भी न्यायाले उचित समझे तो गिराफतारी का वारंट जारी न करके क्या जारी कर दे समन तो यहां भी आपको आगे बढ़ना है आपका दोनों पर एक पुजारन देखे मामला समन मामला था नियाले ने समन जारी किया ब्यक्ति हाजिर ही नहीं हुआ तो नियाले क्या करे तो बिकल्प 87 में मौजूद है अब क्या जारी करे गिराफतारी का वारंट मामला वारंट मामला था नियाले ने उस मामले में समन ही जारी किया लेकिन ब्यक्ति हाजिर नहीं हुआ तो नियाले अब क्या जारी कर सकता 87 के तहत गिराफतारी का वारंट अगला सब देखे अपने कारणों को अभिलिखित करने के पश्चात यानिकी न्यायाले जब भी समन के अस्थान पर या समन के अतिरिक गिरहतारी का वारंट जारी करेगा तो रीजन लिखेगा यानिकी कारण लिखेगा यानिकी न्यायाले इस बात का कारण लिखेगा क्यों मैं गिरहतारी का वारंट समन जारी करके गिरहतारी का वारंट जारी कर रहा हूँ लिखना प्लेगा आपका के पहचात उसकी हाजिरी के लिए मने उस ब्यक्तिक्वी हाजिरी मने एपियरेंस यानि कि न्याले में वह क्या हो उपस्थित इसके लिए वारंट जारी कर सकता है फिर सब्दाया गिरपतारी का वारंट जारी कर सकता है तो न्यायाले का वीवेका दिकार हैं कि न्यायाले बाद हैं तो सकता है रहेगा में रहेगा तो वीवेका दिकार और सैल रहेगा तो क्या हो जाता बादिकारी यहनि केटी सेवेन के तहट बादिकारी नहीं है बलकि क्या है न्यायाले का वीवेका दिकार अब कितनी परिष्थितियों में न्यायाले समन के अस्थान पर या समन के अत्रेक्त गिराफ्तारी का वारंट जारी कर सकता है तो 87 में दो कर्णिशन दी गई हैं दोनों अच्छे से त्यार रखे अनकी कितनी परिष्थितियां दी गई हैं दो पहली परिष्टिती देखे भाई खंड ए में देखा जाए यद या तो ऐसा समन जारी करने के पहले या पहच्चात इसका मतलब पहला खंड ही बताता है या तो ऐसा समन जारी करने के पूरू यानिकी न्यायाले आपका समन जारी ही न करे और समन जारी करके उसके पहले ही क्या जारी कर सकता है तो क्या समन मामलों में समन जारी करना बाधिकारी है तो आपका जबाब रहेगा नहीं क्योंकि समन मामलों में न्यायाले समन जारी न करके उसके पहले यनकी क्या जारी कर सकता है गिरापतारी का वारंट इसको कहा जाता है समन के अस्थान पर गिरापतारी का वारंट जारी करना यनकी समन जारी ही नहीं किया यानि कि अगर ने आया ले कोई ये लग गया कि ब्यक्ति इतना बदमास है इतना दूशरीत रहे इतना आपका मने बैट करेक्टर वाला है कि ये समझ जारी करने पर तसकेगा नहीं यानि कि हिले डूलेगा नहीं यानि कि कोट में क्या होगा आएगा नहीं तो नहीं हले अब समन्द जारी करके समय बरबाद क्यों करें डाइरेक्ट क्या जारी कर दे गिरापारी का वर्थ वैसे होता कम हैं हैं प्रावधान लेकिन यूज क्या किया जाता है कम वह अलग बात है अगरा देखें सब यदिया तो ऐसा समन्द जारी किये जाने के पूरू या पश्चात पराईये इसका मतलब की न्यायाले ने किसी ब्यक्त की हाजरी के लिए समन्द जारी किया है और समन्द जारी करने के पश्चात मतलब क्या हुआ बाद न्यायाले चाहें तो उस ब्यक्त की गिरापतारी के ल इसको हम कहते हैं समन के अतिरिक्त वारण इसको हम क्या कहेंगे समन के अतिरिक्त का मतलब कि समन जारी किया गया है और उसी मामले में उसके बाद क्या जारी हुआ है गिराफतारी का वारण और दोनों अलाग अलाग स्टेज है अगला सब देखे पूर्व या पषाट उसकी हाजिरी के लिए नियत समय के पूर्व यानि कि जी दिन अगर समझ जारी कर दिया गया है तो जी दिन उस को judgments को किया होना है ने आले में हाजिर होना है उसके क्या पूर्व इसका मतलब यह हुआ कि पहला खंड तब लागू होगा अगर समन जारी भी कर दिया गया है समन जारी करते समय आपका कह सकते हैं कि डेट दी गई है हाजिर होने की और जो डेट हाजिर होने की दी गई है उसके पहले ही नायाले को बिलीब हो जाए बिश्वास हो जाए क्या बिश्वास हो जाए देखे आगे भाई नियत समय के पूरुण आयाले को यह बिश्वास करने का कारण दिखाई पड़ता है कि वह फरार हो गया है यह समन का पालन नहीं करेगा यहने कि फिर एक बार अच्छे से देखे आपका दो अलग अलग बाते हैं क्लाज ए सतर करेगा क्लाज ए कब अपलाई करेगा क्लाज भी कब अपलाई करेगा यहीं आप थोगा दिमाग लगाना है क्लाज ए तब अपलाई करेगा जब अभी न्यायाले में वह ब्यक्ति हाजिर ही नहीं हुआ है यानि कि डेट दी गई लेकिन डेट भीती नहीं है और खंड भी तब लागू होगा जब जिस तारीख को उसे हाजिर होना था वह हाजिर नहीं हुआ फिर एक बार कंसेप्ट में एक कठिन है कि आपका सब्दों को समझना थोड़ा कठिन है फिर एक बार हम बता रहे हैं दोनों का स्टेज अलग अलग है खंड ए तब लागू होगा जब आयाले ने हाजिर होने के लिए समन जारी ही नहीं किया था तो डायरेक्ट वारंट जारी कर दे यानि आयाले ने समन जारी किया थ जिस तारीख को ऐसे ब्यक्ति को हाजिरी के लिए डेट लगी थी उसके पहले ही नयायाले को बिलीब हो गया विश्वास हो गया कि जिस ब्यक्ति के खिलाप हम समन जारी किये हैं वह डेट पर आएगा नहीं तो नहीं आएगा या तो वह फरार हो गया है या आपका वह समन क पालन नहीं करेगा यानि कि हमने समन्तु जारी किया पालन नहीं करेगा मतलब की डेट पर आएगा कि नहीं नहीं या क्या हो गया है फ्राद वैंने आले क्यों इंतजार करे आपका क्या जारी कर दे गिराफतारी का वारण फिर एक बार तोड़ कर देखें भाई तो आपका समझना भी कठिन है समझाना भी इतना सब्द उल्हे हुए है लेकिन एक दम सीधी भासा में देखिए सीधी भासा में ये आया कि न्यायाले जिन मामलों में समझ जारी कर सकता है अगर उसे भी स्वा सोजाए कि अभ्युक फरार हो गया है या समन पर हाजिर नहीं होगा यानकि अगर हम समन जारी भी करते हैं तो ये कोट में आएगा नहीं तो न्यायाले समय बरबाद न करे समन जारी ही न करे और पहली ही बार में समन मामलों क्या जारी कर दे गिरफ्तारी का वारण इसको हम कहेंगे समझ के अस्थान पर गिरफ्तारी का वारण यानि कि समझ जारी किया गया कि नहीं किया गया नहीं दूसरा पॉइंट इसमें ये कहा जा रहा है कि न्यायाले ने किसी ब्यक्त की हाजिरी के लिए समन जारी किया जिस तारीख को ऐसे ब्यक्ति को हाजिर होना है उसके पहले बाद में नहीं उसके पहले ही न्यायाले को यह विश्वास हो जाता है बिलीब हो जाता है कि यह ब्यक्ति या तो क्या हो गया है फरा या समन में जारी तो किया हूँ लेकिन समन का पालन नहीं करेगा यनकी कोट में आएगा नहीं तो जी दिन हाजिर होना है उसके पहले ही न्यायाले क्या जारी कर दे गिरफतारी का वारत ये पहले क्लाज में था कठिन है दूसरा क्लाज थोड़ा आसान है दूसरा क्लाज इसले आसान कि दुसरा क्लास इसलिए आसान है कि आपका समझ जारी किया जाएगा उडेट दी रहेगी हाजिर होने की और उस डेट पर वहब्या की गैर हाजिर रहेगा तो जब गैर हाजिर है तो न्यायाले बुलाने के लिए क्या जारी करे गिरफतारी का वार पलुदारण दुसरा कर देखे माल जिये एक अभ्यूक्त था न्यायाले ने इसके नाम समझ जारी किया और कहा कि एक जनवरी को न्यायाले में क्या हो जाना हाजिर अब यह जो है अब एक जनवरी को न्यायाले में हाजिर नहीं होता यान कि हो जाता है कि नहीं होता नहीं होता तो सबसे पहले त तो IPC में हमें देखना है अभी हम आएंगे IPC इसको correlate करते हुए पहले इसको आगे बढ़ा जाए तो ऐसी दसा में एक को हाजिर कराने के लिए न्यायाले के पास अब क्या उबाय हैं क्योंकि एक बार कम से कम हुआ डेट दी गई और हाजिर नहीं हुआ तो न्यायाले के पास ये भी कल्प हैं कि एक एक खिलाप अब क्या जारी कर दे गिरापारी का वारण और पुलिस जाएगी अब जवर जहस्ती पकड़ कर बुल्डोजर बाबा की पुलिस का करेगी लाएगी अब चाटन्डा मारेगी कि क्या होगा अब कोई भरोसा नहीं क्य की मन बढ़ गया है इसके कारण बुल्डोजर बाबा के कारण यानि कि मानवादिकार का उलंगन करने में एक नमबर पर कौनी समय चल रही है यूपी पुलिस इनकाउंटर में भी एक नमबर पर देश में कौन है यूपी पुलिस सुप्रीम को बार बार कर रहा है कि आईसा नो हो यानि कि ये तो रूराफ लाका क्या है वाइलेशन लेकिन बाबा जी सुन नहीं रहे हैं फुली छूट दिये हैं कि क्या करो ठोके ऊपर पहुचा दो या तो भाग जाओ प्रदेश छोड़ कर या सरेंडर कर दो या कहां पहुच जाओ जम्मु के मंतरी सीधे आपका इ तो क्या करेगा इसलिए डीजे साब को रात बर चौक्सी करनी पड़े कि हमारा खेत कहीं क्या ना कर दिया जाए भुल्डूजर से उखाड ना दिया जाए तो ऐसे उनकी बात माल ली गई अब प्रसासन के हाथ पाँ फूल गए कोई कि भाई बल का प्रयोग कर ने सकते हम जहां जादा हो जाता इसलिए पुलिस वाले और प्रसासनिक अधिकारी पीछे हट गए पीछे अपने वादे से आगे देखिए यानिकी यह हम बता रहें अब एक बार आपका बेर एक के भासा बताई जाए जाए कि देखिए फिर एक बार भाई आपका देखिए यह खंड भी अब बेर एक से चला जाए बेर नहीं बता आ गया अब बेर एक से आपका देखिए कटिन है मैं फिर बता दूँ भाई 87 भले छोटी धार आओ लेकिन जो सब्द है इसके वह काफी उल्जाव लिखे गए हैं और आहम आदमी के पढ़ने की बस की बात कम है देखिए यह दिवह ऐसे समय पर हाजिर होने में अस्फल रहता है और यह प्रूप या साबित कर दिया जाता है कि उस पर समन की तामिल सम समीया किया प्रापर्यय उचीत तरीके से ऐसे समय में कर दी गई थी कि उसके तदर्व और उसका पालन करते हुए हजिर होने के लिए वशर था उसके पास मौका था और आइसी अस्फलता के लिए वी उचितकारण नहीं दिया गया कोई उचित प्रति हे तु नहीं बताया गया यहां कि फिर एक पर देखे इसी उधारन पर समाल लिजिए एके नाम समन जारी किया गया नयाले ने ये देखा कि ए पर समन की तामिल हो चुकी थी तामिल उचित रूप से हुई थी एके पास इतना मौका था कि वहन आयाले में चाहता तो क्या हो जाता हाजिर और एक गयर हाजिर रहा यानिकि डेट पर हाजिर नहीं हुआ और एक की गयर हाजिरी का कोई उचित कारण नहीं है यह क्यों गरहा जीर रहा इस बारे में कोई उचित कारण भी नहीं बताया तो उचित कारण यह बता सकता है तब वारंट जारी नहीं होगा तो दो तिन उचित कारण आप भी बता दीजे कि ट्रेलेट हो गई आपका बस का एक्सिडेंट हो गया किसान आंदोलन ने रास्ता क्या किया था जाम कर दिया था इसके बाद आपका इतनी बारिस हो गई कि हम निकले तो क्या हुआ साधन ही नहीं मिला वकील साहब ने डारी में दो तारी की जगात तीन तारी क्लिक दिया था तो ये नो आने के हम बिमार पड़ गए हम कहां चले गए अस्पताल में तो फर्जी लोग बनवा लेते मेडिकल रिपोर्ट कहां जाकर पर अस्पताल में जाईए मेडिकल रिपोर्ट बनवा लिजे कि हमाने में क्या थे वकील साहब लोग इस मामले में बहुत तेज होते हैं आपका हाजिरी माफि का एक अप्लीकेशन देते रहते हैं कि हाजिरी क्या की जाए माफ की जाए नहीं देंगे हाजरी माफी का तो उसके बाद क्या होगा गिरहतारी का पार अधकील साब देते हैं कि अभी उत्त विमार हैं या क्या हैं फुद ही साइन कर देंगे और कहां देंगे कोट में या ये कचारी में तो रोज यही काम होता है डेट पर डेट डेट पर डेट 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 तो कुछ लोग cevाभ के खिलाब करवाई से कुसवी थे यहां एक डिल्टी साहहं जो रोज क्या करते हैं डेट पर डेट रेते हैं और जब इन पर पड़ी हैं तो है तोबा मचा रहे अब भी सिगृता से क्या करिये? न्याय, वो तो अलग बात है, यानि कि अब आईए अगर बीना किसी कारण के न्यायालेने हाजिर होने का आदेश दिया और बिना किसी कारण के एक हाजिर नहीं हुआ तो एक तो आपका गिरसमन मामलों में अब गिरहतारी का वारंट जारी कि और दूसरा परिणाम ये होगा कि नायाले ने बुलाया और एहाजी नहीं हुआ तो ए ने एक अपराद कर दिया ये मेंस और परी दोनों में पूछा जाता है देखें कैसे आपका कोचन मनता है इसको मेंस के लिए भी त्यार रखेगा दिली उचनायाले ने एक एक हिलाब एक सपीना जारी किया अब उसमें समण नहीं लिखा है सपीना जारी किया सपीना मतलब आदेशित किया कि तुम नायाले में क्या हो हाजी कलकत्ता उचने आया ले एक एक खिलाब एक सपीना जारी करता है यानि किस आदेश देता है हाजिर होने का और ए बिना किसी कारण के उस तारीख को जिस तारीख को हाजिर होना है कोट में हाजिर नहीं होता तो ए ने कौन सा अपराद किया कि नहीं किया और की सेक्सन के तहता अपराद किया कितना दढ़न पायेगा तो IPC के कि सेक्सन नहीं 270 से नहीं बैशे दूसरी धारा कि कि एक सोच रहे कि पच्छातर देखे एक बत प्रता मनोशुची देखे तो नायाले के आधेश से हाजी नहोना एक बार देख प्रता मनसुची में देख ले रहे हैं ठीक है लेकिन एक बार हम भी ही थोड़ा हमीश हो रहा है तो भाई देख के लिए आ जाए भाई उदारन पूछे जाते हैं जो लोग आपका उदारन भी तयार रखेगा 174 है तो 174 में IPC में बेयरेक्ट में ये उदारन दिया गया है पहला उदारन है और यहीं बार बार आपका मेंस में पूछा जा रहा है इस प्रकार आपका जो 87 का प्रावधान था अब जाके समाप गए निकिधारा छोटी थी लेकिन काफी समय ले ली इसलिए ली की काफी टेक्निकल कोजन और कोरलेशन था अब अगली धरा आईए भई अब 88 देखेए फिर 89 देखेए अब फिर दो धाराएं और पढ़ना है 88 बताती है कि हाजरी के लिए बंध पत्र लेने की सकती इनकि इसका मतलब भी हुआ कि कोई ब्यक्ति जिसकी हाजरी या गिरफतारी के लिए किसी नायाले का पीटा सीन अधिकारी समन या वारंट जादी करने के लिए ससकते हैं तो ऐसी दसा में उस ब्यक्ति से यह अपेचा कर सकता है कि जब तक मामला लंबित हो जब जब हम बुलाएं तुम ये बंध भरो बंध पत्र भरो कि तुम क्या होते रहोगे हाजरी तो हाजरी के लिए बंध लिया जा सकता है कि नहीं लिया जा सकता है और जैसे ही बंध का उलंगन करेंगे यानि कि भाग गए फरार हो गए बिना किसी कारण के हाजर नहीं हुए तो अगली धारा बनी है देखे आपका 89 देखे भई आपका जब भी आप 89 पढ़िए फिर आपका IPC से कुर्लेट करना है जब भी CRPC की धारा आप 89 पढ़िए तो एक तो आपका CRPC की धारा 436, 437, 439 और 449 पढ़ना है यानि कि 4 धाराएं एक लाइने जानना है इसके बाद आपका जो पढ़ना है वह IPC पढ़ना है और इसी के साथ IPC की धारा 229A IPC की भी धारा याद रखेगा 229A 229A यह जो IPC की धारा है यह मूल IPC में नहीं थी आपका 2005 में IPC में संसोधन करके जोड़ी गए इसकी भूंका पहले देखे भाई आपका 89 तब देखे आपका 88 में यह था कि न्यायाले या अधिकाई किसी ब्यक्त की हाजिरी के लिए आपका बंद भरवा सकता है तो मालिजिए ए एक अभ्यूक्त था न्यायाले ने इस सर्थ पर इस कंडिशन पर उसे चोड़ा है जमानत दी है कि जब जब न्यायाले बुलाएगा तब तक तुम हाजिर होते रहोगे और न्यायाले ने उसे जमानत दी है यानि कि अभ्यूक्त बांड भरा और बांड में ये लीखा है वादा किया है कि जब जब नयायाले बुलाएगा हम क्या होते रहेंगे कोट में हाजिर और फरार हो गया यहनि कि बांड की सर्तों का क्या किया पुलंगा तो पहला यह देखना है कि जब नयायाले जमानत देते हैं तो कुछ कंडिशन लगाते हैं यह कंडिशन हमेशा रहती ह कि जमानत तो तुम्हें दे रहा हूँ लेकिन जब जब मैं बुलाओंगा तब तक क्या होते रहना कोट में हाजिर इसके लिए अब युक्त से बंड भरवाया जाता है बंद पत्र बंद पत्र मतलब कि तुम बाउंड हो बाद दे हो कि जब जब कोट बुलाएगा तुम क्या होगे हाजिर अब आगे बढ़िये मालिज ये एक जनवरी को हाजिर होना था और बीना किसी कारण के अभ्यूक्त गर हाजिर रहा इसका मतलब कि जो बांड अभ्यूक्त ने भरा है उसका वह क्या कर बैठा वाइलेशन तो बताएए वाइलेशन होगा तो क्या होगा अब बाई आपका पहला कोशन अगर बंध पत्र में सर्क लगी है कि जब जब कोट बुलाएगा तुम क्या करना उपस्थित होना और गर हाजिर हो गया तो पहला आप धारा अपलाई करियेगा CRPC की धारा 89 89 में ये बताएगा कि अब ऐसे ब्यक्त की गिरफतारी के लिए गिरफतारी का वारंट जारी होगा और जो वह बांध भरा था उसे रद किया जाएगा और भेजा जाएगा जिल यानि कि बांध रद बांध जब क्योंकि तुमने बंध पत्र का क्या किया उलंग हन्ट किसका वारंट जारी होगा अब गिरफतारी का पुलिस खोजेगी अगर हाजरी के लिए अब यहाँ अगर किसी ब्याक्ति पर जमानत दी गई है किसी ब्याक्ति को और जमानत में कंडिशन या सर्थ लगी है और वह ब्याक्ति उस जमानत की सर्थों का वाइलेशन करता है उलंगन करता है तो वह ब्याक्ति एक नया अपराद कर बठा और की धारा के तहत अब अपराद है यह आईपीसी की धारा 229A दंड देखे एक साल है न दंड एक साल या जुर्माना आ एक वरस का कारावास या जुर्माना या दोन लेकिन ये कब लागू होगी जब वह बांड की सर्थों का क्या किया है फिर एक बार देखे भई अगर किसी ब्यक्ति ने हाजिरी के लिए बंधपत भरा है हाजिर नहीं होता उस समय पर तो न्याया ले अब उसकी गिरफतारी के लिए सेक्षन 89 के तहट गिरफतारी का वारंट जारी करेगा जब वह आ जाएगा पकड़कर तो बांड को रद कर देगा और जैसे ही ये साबीत हो गया यह व्यक्ति जमानत की सर्तों का या हाजिरी की सर्तों का क्या किया है जमानत की सर्तों का उलंगन तो एक नया अपराद कर बठा ऐसा व्यक्ति वह कौन सा अपराद है 229A का तो जमानत की सर्तों का उलंगन करना बर्तमान में अपराद हैं और सेक्षन याद रखे कौन सा है दो सो उन्तिस ए आई पीसी CRPC नहीं अभी आपका भाई CR को पेस करने के लिए नयायाले आदेश देता है कि आप इसे पेस करिए तो आपका अध्याय 6 में ये था कि ब्याकियों को नयायाले में हाजिर कराने के लिए विवस करने के लिए आदेश का जारी किया जाता था जिसमें हमने बताया समन है गिरफतारी का वारंट था और उद्धोसणा और कूर की इसके बाद चेप्टर 7 में आपका चीजें पेस करने के लिए आपका अधेश दिया जाता है कि कोई बस्तु हैं कोई चीज हैं कोई सामन हैं कोई डाकोमेंट हैं तो ऐसा ब्यक्ति नायाले में पेस करें यानिकी कोट में पेस करें इसके लिए जो प्रावधान हैं आपका 91 से लेकर 105 तक हैं यानिकी 91 से लेकर आपका 105 तक हैं तो जो बस्तु में पेस कराई जाएंगी खंड वाध दिया गया हैं दो धारा हैं 91 और 92 जब सर्च वारंट जारी होगा यानिकी बस्तु या ब्यक्ति की तालासी तो आपका 93 से 98 इसके बाद आपका 100 से और 105 तक कुछ मिशलेनियस बातें हैं यानिकी इधर से जो पिछली बार UPAPO में आपका इसके पहले वाले में कोशन आया था वह पहले बता दिया जाएंगी प्री में जो कोशन आया था आपका एक 93 से आया था दूसरा 97 से आया था और फिर आपका 104 से आया था यानिकी आपका इधर से कोशन बनते रहते हैं मेंस में भी आहां से कोशन बनता हैं पहला तो सर्च वारंट या कोज वारंट या तालासी वारंट पर दूसरा आपका UPAPO में बना है कि बंद अस्थान की तालासी कैसे ली जाएगी तिसरा भी कोशन आपका बना है कि पुलिस संपतियों को कैसे जब्त करेगी और उसके बाद उसका निस्तारण कैसे किया जाएगा यानिकी सुद्ध रूप से इधर मेंस में भी आपका तीन कोंडे हैं बाइबिहार आपका सर्चवारंट को खोज वारंट लिखता है। करने के लिए जो आदे सिखाए हैं पहले कोड ले कर लिया जाए उसके बाद सेक्षन वाज सुरू होगा CRPC में 91 से लेकर 105 तक आप पढ़ेंगे 105 तक जहां की चीजों को पेस करने के लिए किसी ब्यक्ति को विवस किया जाता है इसकी बाद आपका IPC में देखना है कि अगर किसी ब्यक्ति को कोई दस्तावेज पेस करने के लिए आदे सित किया गया और वह ब्यक्ति उस दस्तावेज को पेस नहीं करता तो क्या वह अपराद कोई करेगा की नहीं यानि की पेश न करना अपराध माना जायेगा कि दूसरा एंगल ये देखना है तीसरा एंगल आपका देखना है, सम्बिधान में देखना है कि आउच तम न आया ले भारत के किसी भी बैक्ति से कोई दस्तावेज पेश कराने का आदेश दे सकता है कि नहीं तो सुप्रीम कोट को फूल पावर है और वह अनुच्छेद पहना सम्मिधान का 142 यानि की 142 इसके बाद आपका CRP इसके बाद आपका जो पहना रहता है आपका evidence में पहना रहता है कि क्या भारती साच अधिनिया में ऐसा कोई प्रावधान है जो न्यायाले कोई सक्ती देता है कि न्यायाले किसी ब्यक्त से कोई document पेश कराने का आदेश दे सकता है कि तुम पेश करो तो जब साच अधिनियाम पढ़िएगा तो मुख्य रूप से 162 कि दस्तावेजों का पेश किया जाना न्याले आदेशित कर सकता है कि आप इस दस्तावेज को क्या करिये पेश इसके बाद सिविल मामलों में लास्ट में देखना है कि क्या सिविल मामलों में पूट के पास ये पावर CPC में हैं की नहीं, कि वह किसी ब्यक्त से कह सके, कि वह कोई डाकॉमेंट पेश करे हैं, और वह पावर CPC की किस धारा में हैं, तीस में, और अगर वह ब्यक्त उस दसतावेज को पेश नहीं करता, तो ऐसा ब्यक्ति सजा का अकदार होगा दंड पाएगा और कि धारा में दंड हैं CPC में 32 यानि कि इसका मतलब यह हुआ कि जब भी आप 91 से लेकर आपका 105 तक पढ़िएगा कमाम चीजें कोर्लेट भी करनी है और वह आपका कोर्लेशन आपका होगा बीच बीच में आपका कभी पुलिस से कभी सिविल मामलों से कभी क्रिमिनल मामलों से तो एक एक करके पहले भाई निप्टा जाए अब इस यारपीसी हम बाद में सुरू करते हैं 91 आपका पहले यह साच अधिनियम की धारा 162 एक और आपका पूछा जाता है भाई कि एविदेंस की धारा 139 है 139 है चलिए इसको देखा जाए पहले इतना देखे उसके बाद आपका आएगा बीच में अभी बेरेक में आएगा तो कुछ धारा है अभी कोर्लेट करनी पड़ेगी आपका एविदेंस की धारा दो धाराएं और पढ़नी पड़ेगी आपका 123 और 124 तो बेरेक से हम कवर करेंगे क्योंकि बेरेक में उन धाराओं का उलेख रहेगा तो उसी समय उन धाराओं को क्या किया जाएगा डिटेल में बता जाएगा अपले कंसेप्ट करके बनाईए भारती साच अधिनियम की धारा 162 में यह प्रावधान किया गया है कि नयायाले किसी ब्यक्ति से कोई डाकुमेंट या कोई दस्तावेज पेस करने का आदिश दे सकता है अर्थात नयाले किसी ब्यक्ति को आदिश दे सकता है कि जो उसके पास डाकुमेंट या दस्तावेज है वह नयायाले में तुम क्या करो पेस तो कौन सी धारा में यह पावर है आपका एविडेंस की धारा एक सो बासर यह अटा दीजा आएए संबिधान देखा जाएग अर्थात नयाले को ये सकती प्राप्ति लिखा गया है कि उचतम नयाले भारत के किसी ब्यक्ति से कोई डाकुमेंट या कोई दस्तावेज पेस करने के लिए आदेशित कर सकता है यानि कि उचतम नयाले यह आदेश दे सकता है भारत के किसी प्राधिकारी किसी भी ब्यक्ति को कि वह कोई डाकुमेंट सुप्रीम कोट में क्या करे पेस अगर कोई ब्यक्ति इसका उलंगहन करता है पेस नहीं करता तो कंटेम्ट आप कोट के लिए वह दंडित होगा 142 में भी दिया गया है कि सुप्रीम कोट अपने आमान या कंटेम्ट के लिए क्या दे सकता है सजा एक दो जारण इस पर बनाया जाए आपका हाई कोट का भी पावर हैं दिखे आपका दो जारण हम बता रहे हैं दो या ती थोड़ा समाने के लिए पहला आपका हाई कोट का ही बता जाए लहाबाद हाई कोट का आयोग लगातार कोशन गलत आपका कम्टिशन में दे रहा था कभी दस कोशन कभी बारा कोशन लड़के आपति किये हाई कोट में हाई कोट ने पूछा इतनी गलतियां क्यों हो रही है तो हाई कोट ने कहा कि आपका एक्सपर्ट कौन है एक्सपर्ट का नाम बताईए तो आयोग ने कहा कि नहीं बताएंगे ये गुप्त मामला है यानि कि राज को क्या रहने दिया जाए राज तो हाई कोट ने ये कहा कि हमें तो बताईए हम का उपन कर रहे है बैया दिसिद्ध किया कि आप दो घंटे के अंदर बंदली फाफे में जो आपका एक्सपर्ट है जो ये गलत सही कोश्चन गलत गलत निकाल रहे है उनका नाम बताईए तो आयोक बहुखला गया दो घंटे के अंदर आयोक के वकील ने बंद लिफाफा में नाम दिया अब यह है कि जब नाम दे दिया तो क्या उन नामों को ओपन किया जाएगा कि परिबद कर लेगा नायाल है जो लिफाफा में दिया गया आपका पायक करके तो बताईए अगर ओपन होगा तो लोग इसपर्ट के पहुँझाएं के पहले कि कौन सा कोचन गुरु जी बनाये थे दो चार बता देते तो हमारा क्या हो जाता नाम सुदे के हाई को ने मंगाया मंगा कर देखा लेकिन देखकर आपका किसी भी पच्छी को नहीं दिया नहीं रिकार्ड में रखा अपने पस जब्त कर लिया उसको कहते हैं impound करना impound मतलब परिबद करना परिबद मतलब क्या करना अपने पास रख लेना तो कोचन आपका पिछली बारे प्योका कि क्या आप राधिक नयायाल है अपने समझ पेश की गई डाकोमेंट को impound या परिबद या जप्त कर सकता है कि नहीं कर सकता है सेक्षन हम आगे बताएंगे लेकिन एक बार बता दिया जा भूमका में 104 में हैं 100 CRPC की धारा 104 या चुआ कोचन अच्छे से त्यार रखना है इसको जब पढ़ा जाएगा तो 2-3 धाराएं और पढ़नी है इसके बाद आपका CPC में भी ये नियम है वो भी कॉलेट करना है अब आगे बढ़ा जाए इसके इसका मतलब यह हुआ यह तो हाई कोट आउदाराना सुप्रीम कोट का एक देखा जब दस्तावेज पेस कराने के बारे में सुप्रीम कोट में यह हुआ अभी आपका सरकार ने नहीं किया पेगासस का मामला ही है कि सुप्रीम कोट में कहा कि दस्तावेज पेस करिए सरकार ने कहा कि हम दस्तावेज पेस नहीं करेंगे यह देश की सुरच्छा से जुड़ा मामला है अथा हम पेस करने से आप क्या करते हैं इनकार तो सुप्रीम कोटों लगा कि वास्तों में पेगासस कांड हुआ है इसमें कोई सक नहीं है कि पेगासस कांड हुआ है और तमाम लोगों का फोन टेप किया जा रहा है आपको पता ही नहीं चलेगा और आपका फोन क्या किया जाएगा है उरियाई एक इसे तो आपके नमबर पर कोई मिसकल भी उस नमबर से आ गया तो आपका पूरा mobile ग्रेशा हो गया सिस्टम मेंforward है कुछ करने क्या हो सकता नुल है सब-पेगासस में एक मैसेज ही परियाप्त है link क्लिक करने किया हो सकता नहीं है अगर whatsapp उदर से मैसेज आ गया कि यह आपके मोबाइल पर मिस्ला भी आ गया तो आपका फूरा सिस्टम है हो गया आप क्या बात कर रहे हैं क्या कर रहे हैं आपका लोकेशन कहा है सब टेप हो रहा है ये आपका बनाया है इजराय की कमपनी ने और इसको फुलियाम तोर पर तो नहीं खरदा जाता लेकिन गुप तोर पैसरकारें क्या करती हैं अब कितना पैसा लगा राफेल में कहां सरकार बता रहे थी तब पप्पु ने कहा कि चौकिदा सरकार ही क्या है जोर और ये किसने कहा सुप्रीम कोट ने यानि कि पप्पु यहीं जोड़ दिया आगे कि किसने कहा तो सुप्रीम कोट कहा मैं कहां कहा हूं क्यों आपको हमाना में दढ़नी पिया जाए तो जाकर हमारे पपु महोदै मापी मांगे कि गलती हो गई सुप्र सुप्रीम कोट में पेस नहीं किया तो अंत में सुप्रीम कोट को आदेशित करना पड़ा एस आइटी बनानी पड़ी जो इसकी क्या करेगी जांग एक ममला आया ब्लैक मनी का भी आया ब्लैक मनी के मामले में स्यूटिजर लैंड में आपका जितने खताधारत थे कुछ नाम भारत सरकार को मिले लेकिन स्यूटिजर लैंड की सरकार से समझाओ तक कि आप भारत सरकार ने कि आप नाम बता दीजिए इन नामों को हम सारुजनिक नहीं करेंगे केवल सरकार जानेगी आम आदमी नहीं तो ब्लैक मनी को लेकर आप जानते हैं कि बाबा राम देव आपका आंधोलन किये, जो इसे में और आपका तघड़ी सुरच्छा उनकी और आंधोलन किये, कांगरेस वालों ने लठिया दिया अपनी पुलिस से, आपका लठिया दिया तो आपका फिर प्रण किये कि हम कांगरेस की सरकार को क्या करेंगे उखाड फेकेंगे फेक भी दिये दो पार से फेक नहीं रहे हैं अब आगे क्या करेंगे वो जाने बाबा इसलिए सब मुकदमे वापस हो गए सौ मुकदमों से अधिक मुकदमे हुए थे और सभी मुकदमे उतरा खंड सरकार ने क्या किया रिबो कर लिया तो आपका काला धन सुप्रीम कोट ने का किलिष्ट बताईए जो स्वीटिजर लेंड से मिली है सरकार ने का कि नहीं बताएंगे हम करार किये हैं तो सुप्रीम कोट ने का कि हमें तो बताईए तो जजों को बंदली पाफे में दिया गया लेकिन जजू ने कहीं भी आद तक सारोजनेक नहीं किया किसका नाम है आज भी अनुमान ही लगाया जयता है किसका नाम है तो उसका नाम है को कि सरकार बचन बद हैं कि वह नामों को उपन किसे समझाओता है स्विटिजर लैड से तो इसका मतलब एक लाइन ये हुआ कि उच्चतम न्यायाले को भी सकती प्राप्त है कि वह किसी भी प्राधिकारी से कोई डाकॉमेंट क्या करे मंगा ले ये सकती किस अनुछेद में है आपका 142 अब सिविल मामलों में आजाएए भाई सिविल मामलों में सिविल न्यायाले को भी सकती प्राप्त है कि वह किसी ब्यक्त से कोई दस्तावेज पेस करने का आडर दे सकता है आदेश दे सकता है कोई चीज पेस करने का आदेश दे सकता है यान कि सिविल न्यायाले भी ऐसा कर सकता है तो CPC की की धारा में आपका 30 में और अगर आप पेश नहीं करते आदेश के बाजूद तो CPC की कौन सी धारा बनी है 32 आप दंड के भागी होंगे गिरबतार करके जिल भी भेजे जा सकते हैं आपकी संपति कूर्क भी हो सकती है इसके बाद अधिकतम कितना जुर्माना वहीं रटना है प्रतिकर की जुर्माना अधिकतम कितना 5000 ने आले लगा सकता है कमपसेशन नहीं जुर्माना दंड का एक क्या है भाग है रूप है तो यार रखिये यह है इसके बाद IPC लाश्ट में कोर्लेट करना है कि अगर किसी ब्याक से ये कहा गया कि वह आदेशित किया गया कि वह कोई दस्तावेज कोट में पेस करे और वह ब्याक्तिक दस्तावेज पेस नहीं किया तो ऐसी दसा में क्या प्रभाव होगा क्या दस्तावेज पेस न करने वाला ब्याक्ति सजा का हकदार होगा कि नहीं ये जाना है मैं इस सेक्शन देखना पर कि देख लेते हैं भाई एक बार ठीक है भाई आपका ये 175 ही है यानि कि ऐसा ब्यागति IPC की धारा 175 के तहट सजा का क्या होगा हकदार अब आईए देखा जाए आपका ये CRPC शुरू किया जाए तिके CRPC का अध्या जो 7 है वो है आपका कह सकते हैं कि चीजें पेश करने को विवस करने के लिए आदे सिकाएं यानि कि इसका मतलब ये हुआ कि आप कोई दस्तावेज या बस्तु या पतार्ति या चीज पेश करिए इसके लिए नयायाले कि रिमनल याले आदेश देते हैं तो आदेश देंगे इसमें कई खंड बना हैं आपका हम खंड ए बता रहे हैं और खंड ए हैं पेश करने के लिए समन तो आपका दो धाराओं में 91 और 92 कि इसका मतलब भी आया कि 91 और 92 में आपका दस्तावेज या चीज पेश करने के लिए समझ जारी होता है तो बुलाने के लिए नहीं बलकि क्या करने के लिए दस्तावेज पेश करने के लिए आखिर 91 और 92 में है क्या और दो पॉइंट यहाँ याद रखना है वह पॉइंट ये याद रखना है कि अगर पुलिस किसी ब्यक्ति को कहती हैं कि वह कोई दस्तावेज पेश करें तो पुलिस अदिकारी समन जारी नहीं करेंगे ये कोचन आ चुका है वह लिखित आदेश देते हैं रिटेंड आडर देते हैं और अगर न्यायाले ये कहेगा आदिसित करेगा कि कोई ब्यक्ति दस्तावेज पेश करें तो न्यायाले क्या जारी करेगा समन फिर एक बार देखेंगे पूलिस अधिकारी चाहता है कि वह किसी इव्यक्त से कोई देश दस्तावेज पेश कराए तो समन जारी करा दीजेगा क्या जारी करेगा लिखे आदेश और नयायाले चाहता है तो क्या जारी करेगा समन अब देखे बेरेट की महासा 91 देखे भई दस्तावेज या अनी चीज पेश करने के लिए समन पहला खंड देखे जब कभी कोई नयायाले या पूलिस थाने का कोई भार सादक अधिकारी यानिकि इसका मतलब कि 91 में कौन-कौन प्राधिकारी सच्छम हो गए तो कोई नयायाले भी हो गया और दूसरा कौन हो गया थानेदर यानिकि थाने का भार सादक अधिकारी यानिकि थाना प्राभारी एस एच ओ यानिकि थाने का मुक्या गाउं का मुक्या ना मार देजिएगा किसका मुख्या तो थाना प्रभारी थाने का क्या होता है मुख्या समरें न आप मुख्या मतलब क्या हुआ हाँ देखे वह एकदम सही पकड़ ले बता दें कि थाने का मुख्या मतलब कि थाने का मुख्या दिकारी यानि कि भारसादक अधिकारी या थाना प्रभारी या दरोगाजी हैं यानि कि थाने का सिंगम जिस पर पूरे थाने के रिया का क्या हो भार वागे देखे भाई थाने का कोई भारसादक अधिकारी यह समझता है कि किसी ऐसे अनवेशन जाच विचार या अन्यकारवाही के प्रयोजन के लिए इसका मतलब यह हुआ कि अगर नयाले या थानेदार साहब यह समझते हैं कि वाई इन्यवेशिगेशन या विवेचना के लिए या इनक्वारी चल रहे हैं तो जाच में या ट्राइल चल रहा है तो विचारण में या अन्यकारवाही चल रहे हैं उसमें करवाही के प्रयोजन के लिए परपज के लिए जो इस सहिता के अधिन ऐसे नयायाले या अधिकारी द्वारा या के समझ हो रहे हैं किसी दस्तावेश को या अन्य चीज का पेस किया जाना आवस्षक किया वांचनी है इसका मतलब कि कोई दस्तावेश पेस किया जाना या कोई बस्तु पेस किया जाना आपका क्या है वांचनी है यानि कि आवस्षक है तो जिस व्यक्त के कबजे या सक्ति में ऐसी दस्तावेश या चीज के होने का विश्वास है उसके नाम ऐसा नयायाले एक समन या ऐसा अधिकारी एक लिखित आदेश उससे यह अपेशा करते हुए जारी कर सकता है कि उस समन या आदेश में उलिखित अस्थान और समन पर उसे पेश करे अन्य थाहाजीर हो और उसे पेश करे यानि कि फिर एक बार देखे अब तोड़ लिया जाए बेरे को पहला नियम ये आया कि नायाले पर आया जाए यह दिन नायाले को लगता है कि उसके समझ या उसके द्वारा बाई अनवेशन में जाच में विचारन में या अन्यकारवाहियों में न्याले को ये लगा कि कोई दस्ताविद न्यायाले में पेश किया जाना चाहिए। तो ऐसी दसा में न्यायाले उस बैक्त के नाम समन निकाल सकेगा और उस बैक्त से अपेच्छा कर सकेगा कि आप इस दस्ताविद या चीज को प्रस्तू करिए या स्वयंग आईए और प्रस्तू करिए। यहाँ एक कोशन बनता है कि क्या ऐसी बैक्ति का दस्ताविद लेकर स्वयंग आना आवस्यक है कि आवस्यक नहीं है आवस्यक नहीं है। वह चाहें तो स्वाइंग ना आकर उस दस्ता वेज या चीज को किसे भेजवा सकता है दूसरे से स्वाइंग आना वह सकता है लेकिन अगर आले ने कहा है कि स्वाइंग आओ तब वह स्वाइंग आना पड़ेगा अनिता अगर वह किसे भेजवा दिया दूसरे से भी तो काम अब दूसरा वे आईए अगर थाने का भारसादक अधिकारी है अनवेशन चल रहा है जान चल रहे हैं विचारन चल रहे हैं इत्यादिकार वाही उसे लगता है कि कोई दस्तावेज या चीज पेश करना चाहिए उसके समझ तो ऐसे ब्यक्ति के नाम वह समन्द उजारी नहीं करेगा तो उसके लिए बेरेट में क्या लिखा है लिखी तादिस या रिटेंड आडर तो वह रिटेंड आडर जारी करेगा और ऐसे ब्यक्ति से कहेगा कि आप इस समय पर इस तिति पर खाने में ला करिए दस्तावेज जा करिए लाइए या स्वेंग आईए और लाइए या तो किसी से भेजवा दीजिये या स्वेंग हाजीर हो ये और लाइए अब यहां आपका एक कोशन ये बनता है कि क्या न्यायाले अभ्यूक्त को इस धारा के तहत समन जारी कर सकता है या पुलिस अधिकारी आदेशित कर सकता है कि अभ्यूक्त के पास जो दस्तावेज ह वह दस्तावेज अभ्यूक्त लाए नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकता क्योंकि अनुछेद बीस का खंड तीन ये बताता है कि कोई भी अपराद का भ्यूक्त अपने ही विरूद साच देने के लिए बाद किया जाएगा कि नहीं यह धरा अभ्यूक्त के विरूद लागू नहीं होती क्योंकि प्रतेक अपराद के अभ्यूक्त ब्यक्त को हमारा सम्भिधान का अनुछेद बीस का क्लाज तीन प्रोटेक्शन देता है कि protection against self-incrimination अर्थात्म आत्म अपराध रूपन से सन रच्छा या आत्म अभिशंशन से सन रच्छा या अपने अपराध को स्वीकार करने से सन रच्छा यान कि किसी भी अभियुक्त ब्यक्त को बाउंट नहीं किया जाएगा कि वह अपने विरूद अपराध को क्या करे स्वीकार इसलिए अभियुक्त इसमें सामिल नहीं है आपका याद रच्छा अभियुक्त के खिलाब नियम लागू नहीं होगा दूसरा खंड देखे यदि कोई ब्यक्त जिसको जिससे इस धारा के अधिन दस्तावेज या अनी चीज पेश करने कि अपेच्छा की गई है स्वयंग हाजिर होने के बज़ाए उस दस्तावेज को किसी अनी से पेश करवा दे तो ये माना जाएगा कि आदेशा पालन कर लिया कि नहीं किया क्या बता गया तो किस खंड में हैं खंड दो में स्वयंग हाजिर नहों कर किसे बेजवा दे दूसरे से एक लाइन खंड तीन काफी महत्पूर है जहां तक खंड तीन की बात है खंड तीन आपका 91 का exception दिया गया है यानि कि दहारा इक्यानबे का जो अपवाद दिया गया है वह खंड तीन में दिया गया है देखे क्या लिखा गया इस धारा की कोई बात यानि कि इसका मतलब भी हुआ कि धारा 91 में जो बातें हमने बताई वे बातें निमनिलखित दो मामलों में लागू नहीं होंगी धारा 91 में अब तक हमने जो बातें बताई थी खंड तीन ये बताता है कि ये बातें आपका दो मामलों में लागू नहीं होंगी कौन कोन मामले हैं तो भारती साच्य नियम की धारा 113 और 124 और बैंककार बही साच्य नियम की धारा आपका बैंकार बही साच्य नियम 1891 के कानून पर प्रभावड नहीं डालेगी तो कितने अपवाद पहले खंड में हुए तीन जहां की 91 का सहारा नहीं लिया जा सकता पहला अपवाद क्या हुआ एविडेंस की धारा 121 दूसरा अपवाद क्या हुआ नहीं 123 दूसरा अपवाद क्या हुआ 124 123 पर लगातर कोश्चन मनता है पापुली लेक्स सुप्रिमो जनहित सरोच भी दियोती है S.S.S. सिंग सोडी सुखदेव सिंग मना पंजाब राजी के वाद में यानि कि किस धारा का सिधान्त है पापली लेक्स सूप्रीमो पिछली बार भी बना था रगातार बनता रहता है तो कौन सी धारा एविडेंस की कौन सी धारा एक सो तेज़ अब ध्यान से देखे दोनों धाराओं में इस तो कल बता जागा इधर उदर प्लाव रहा है एक तो सर्जी कामी परिसान किया है दवा खाली आदमी सो गया यह भी समस्या है दवा लिया तो खा दिन में तो नीद आ गई अपेज लिट हो गया पंदह मिनट यानि कि आपका नहीं जा रहे हुगा ही दावा लेंगे भाई हमेशा जुकाम बना हुआ है तो कल लोर पला जाएगा